पवन सिंह या Upendra Kushwaha में किसे बड़ी चुनौती मान रहे थे आप?
मैंने कहा आपसे, हम इन लोगों को कोई चुनौती मान ही नहीं रहे।
हम्म।
हम बहुत आगे थे इन लोगों से, ये लोग आसपास भी नहीं थे।
हम्म।
और ठीक है, सहयोगियों के जरिए, नीतीश जी के जरिए, चंद्रबाबू नायडू के जरिए ये सरकार बन गई है।
हम्म।
और इसीलिए सरकार बहुत डरी हुई रहती है।
हम्म।
अभी नीतीश जी नीति आयोग की बैठक में नहीं आए तो यहाँ हेडक्वार्टर में हड़कंप मच गया कि पता नहीं क्यों नहीं आए, क्या हो रहा है, क्या बात है।
हम्म। हम्म। मतलब अंदर खाने, अभी तो आप लोकसभा में हैं।
तो ये तो ये डरा हुआ चेहरा पार्लियामेंट के भीतर भी हमने उनके बड़े नेताओं का, प्रधानमंत्री का देखा है।
हम्म। आ, बतौर सांसद, उनकी पार्टी के एक जिम्मेदार नेता के तौर पर आप मानते हैं कि उन्हें राज्यसभा जाना चाहिए, और अगर संख्या बल हुई तो दीपांकर भट्टाचार्य आने वाले दिनों में राज्यसभा में दिखेंगे?
मैं आपको बताऊं, ये राज की बात ही कहिए, लेकिन ये बात है।
हम्म। हम्म। हम्म, बोलिए।
बीच में जो राज्यसभा की सीट खाली हुई थी और उसमें बात थी कि अगर भाकपा माले को ये सीट मिलती है तो उन्होंने खुद मुझसे कहा कि आप लड़ने के लिए तैयार रहिए।
हम्म। हम्म। नमस्कार, बिहार तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव। साल 2024 के लोकसभा चुनाव में बिहार के जिस सीट को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा थी और सियासी शोर था, वो सीट Karakat Lok Sabha सीट थी। सबकी निगाहें इस बात पर टिकी थी कि काराकाट में त्रिकोणीय मुकाबले में आखिर कौन बाजी मारेगा। cpiml के दिग्गज चेहरा राजाराम सिंह यहां से कैंडिडेट थे और उन्होंने सियासी मैदान में दो दिग्गजों को शिकस्त देते हुए दिल्ली का सफर तय कर लिया। और आज हमारे साथ न्यूज रूम में खास मेहमान हैं राजाराम सिंह। सर, स्वागत है आपका बिहार तक पर। राजाराम सिंह के बारे में आपको बता दें कि दो बार बिहार विधानसभा के सदस्य रहे और सड़क से लेकर संसद तक, और इससे पहले विधानसभा में भी इनका संघर्ष जो है वो जारी रहा। आज इनसे हम जानेंगे कि सड़क से लेकर संसद तक का यह सफर कैसा रहा, cpiml की सफलता को आप कैसे देखते हैं और आगे आने वाले दिनों में बिहार की सियासत में कम्युनिस्ट पार्टी का क्या योगदान रहने वाला है, तमाम पहलुओं पर बातचीत करेंगे। एक ऐसे समय में जब देश में एक मजबूत विपक्ष की जरूरत थी, तब cpiml ने अपने सूखे को खत्म किया और तीन में से दो सीट जीत कर आई। सबसे पहले तो सर बधाई आपको इस सफलता के लिए। तो हम जब इस इंटरव्यू की शुरुआत कर रहे हैं तो दर्शकों की दिलचस्पी बढ़ जाती है राजाराम सिंह के थोड़ा सा नेपथ्य में झांकने के लिए। आ, कैसे ये सफर की शुरुआत हुई, राजनीति में आप कैसे आए, विधानसभा में भी रहे और अब सबसे आ, बड़े सदन में, आप यूं कह लीजिए कि देश में लोकसभा में आप आए हैं और इस बार आपने मजबूत चुनौती दी और यहां से सीधा सीधा आप काराकाट से दिल्ली पहुंचे, कैसा रहा ये सफर?
सक्रिय आंदोलनों में और राजनीति में भागीदारी कहिए कि पटना विश्वविद्यालय से हुई।
हम्म।
इंटरमीडिएट भी वहीं से किया था, बीएन कॉलेज से, और बिहार में हम लोगों का अच्छा स्थान था और डायरेक्ट एडमिशन हुआ था इंजीनियरिंग कॉलेज में, सिविल इंजीनियरिंग था।
हम्म।
और उस समय जो वैसे तो चौहत्तर में हम लोग पटना विश्वविद्यालय में आ गए थे और चौहत्तर आंदोलन के भी एक दो जुलूसों में भाग लिया था।
जी। शामिल रहे।
लालू जी एक बार बीएन कॉलेज के कक्षा में क्लास बाइकआउट कराने आए थे, हम लोगों ने बाइकआउट किया था। तो उस तरह से कहिए कि चौहत्तर आंदोलन में भी थोड़ी सी भागीदारी रही।
हम्म।
इंदिरा जी की एक मीटिंग हुई थी गांधी मैदान में, तो उस मीटिंग में भी एक प्रोटेस्ट में हम लोग थे। तो उस समय से शुरुआत हुई और पटना विश्वविद्यालय में जो दूसरे चरण का छात्र आंदोलन शुरू हुआ, वो एक संयुक्त मोर्चे के नेतृत्व में, हम लोगों के नेतृत्व में सीधा आंदोलन चला।
हम्म। हम्म।
तो तब से छात्र संगठन, फिर आईपीएफ, फिर राष्ट्रीय स्तर पर नौजवान सभा, किसान महासभा, ये सब होते हुए मैंने बाद में ही हम लोग तो 80 में पूर्ण सक्रिय हो चुके थे।
हम्म। हम्म। राजनीति में।
हाँ, पहली बार पचासी में चुनाव लड़े, तेरह हज़ार वोट आया था
हम्म। आईपीएफ के बैनर तले।
उसको। हाँ जी, उसके बाद नब्बे में साढ़े तीन हज़ार वोटों से करीब पीछे रह गए और पंचानवे में फिर इक्कीस हज़ार वोट से जीते।
हम्म।
तो बिहार विधानसभा में दो बार रहे।
हम्म।
तो ये चुनावी सफ़र था कि दो बार एमएलए रहे, लेकिन जन आंदोलनों के मोर्चे पर, संगठन के मोर्चे पर लगातार सक्रियता रही और लगभग 2001 से पार्टी के किसान संगठन को संभाल रहे हैं, देख रहे हैं, उसके ऑल इंडिया लीडर हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अखिल भारतीय किसान महासभा जो है उसके राष्ट्रीय महासचिव हैं और देश का जो ऐतिहासिक किसान आंदोलन दिल्ली बॉर्डर पर चला, तो उसकी भी संयुक्त किसान मोर्चा की जो राष्ट्रीय कोऑर्डिनेशन कमेटी थी उसके एक मेंबर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये संक्षेप में आप एक सफरनामा कह सकते हैं।
हम्म। अब थोड़ा सा चूंकि लोग इंतजार कर रहे हैं, काराकाट का नाम सुनते ही जहन में आता है। देखिए, जनता ने तो पहले मन बना लिया था कि राजाराम सिंह को चुनना है आ, या किसे चुनना है, हर तरह हर जगह पर जनता अपना मन बना लेती है, लेकिन लोगों के जहन में और पूरे देश की नजर थी उस सीट पर, एनडीए की तरफ से भी उम्मीदवार थे, निर्दलीय भी उम्मीदवार थे। आपको इस बात की जानकारी कब मिली कि जब तीन सीट cpiml के खाते में गई कि हाँ भाई काराकाट से राजाराम सिंह ही उम्मीदवार होंगे, इस बात की जानकारी कैसे मिली?
जैसे इस बार मतलब ये सीट इसलिए भी चर्चित थी, मैंने आपसे कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा के हम नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के मेंबर रहे हैं और देश भर के किसानों की नज़र थी काराकाट पर कि काराकाट से हमारे नेता जीतते हैं कि नहीं।
हम्म। हम्म।
और इस लिहाज से काराकाट की जीत को देश के किसानों ने भी बहुत गौर से देखा, परखा, समझा।
हम्म।
आज उनकी उम्मीदें बढ़ी हैं, देश भर से अभिनंदन समारोह के आमंत्रण आ रहे हैं।
हम्म।
तो इस लिहाज से भी वो महत्वपूर्ण सीट बन गया था। पहले वहाँ की जनता के जन जन से आवाज़ थी कि ये सीट cpiml को मिलनी चाहिए और उसमें भी नाम लेके हम लोगों के बारे में ये बात थी कि उन लोगों के मिलने से ही ये सीट निकलेगी इंडिया गठबंधन की तरफ से।
हम्म।
इंडिया गठबंधन के नेताओं ने भी इस बात को समझा, खासतौर से आरजेडी ने और तेजस्वी जी ने, लालू जी ने, और फिर कहिए कि ये सीट हम लोगों को मिली और उसके बाद रिजल्ट आपके सामने है।
हम्म। हम्म।
एक लाख लगभग पाँच हज़ार मतों से हम लोग विजयी घोषित।
दो कैंडिडेट थे आपके सामने जो चुनौती पेश कर रहे थे। अब सीधा सवालों पर आते हैं। एनडीए की तरफ से Upendra Kushwaha, जिनको लेकर लगातार एनडीए के तमाम बड़े नेता काराकाट में उतर गए और जो चुनावी शोर था, जिसे मैंने अपने इंट्रोडक्शन में भी कहा, Upendra Kushwaha तीसरे नंबर पर रहे और दूसरी तरफ अचानक एक कैंडिडेट काराकाट में ऐलान करते हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और पूरे मीडिया में और खासकर जो काराकाट से बाहर के लोग थे उनको लग रहा था ये मुकाबला जो है वो त्रिकोणीय मुकाबला है। तो जब आपने पवन सिंह के बारे में सुना या Upendra Kushwaha के बारे में सुना तो जहन में क्या ख्याल आया?
देखिए, वहाँ इन लोगों के खिलाफ चुनाव नहीं था।
हम्म।
वहाँ चुनाव मुख्यतः कहिए किसान आंदोलन मुझे साक्षात खड़ा वहाँ दिखा।
हम्म।
पूरे किसान आंदोलन की जो पीड़ा थी, जो सवाल थे, वो सारा गांव-गांव तक पहुँचे हुए थे और लोगों ने इसको, किसानों ने महसूस किया।
हम्म।
दूसरा सवाल बड़ा था रोजगार का।
हम्म।
वहाँ के नौजवान मनोरंजन के मूड में थे ही नहीं। वो साफ इस बात के लिए संकल्पित थे कि हमें देश में एक रोजगार लाने वाली सरकार चाहिए और एनडीए उनके सपनों के साथ छल कर रही थी लगातार, इसलिए एनडीए से उनका मोहभंग था।
हम्म।
और वो चाहे दलीय भेष में आए या निर्दलीय भेष में आए, नौजवान उस चेहरे को पहचान रहे थे कि इससे हम भटक जाएंगे।
हम्म।
तो उन्होंने एकदम फोकस रखा बिल्कुल कि हमें इंडिया गठबंधन के कैंडिडेट को जिताना है।
हम्म।
और दो सवाल और थे महत्वपूर्ण जिसको हम लोग जनता तक पहुंचाने में सफल रहे।
हम्म।
बीच में जो बीजेपी ने संविधान के साथ ढेर सारे सारे छेड़छाड़ किए, तो लोगों का ये परसेप्शन बन चुका था कि भाजपा अगर बहुमत में आती है तो वो संविधान बदल देगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बनाए गए संविधान के मूल स्वरूप को वह बदल देगी।
हम्म।
और दूसरा डेमोक्रेसी का सवाल था, लोकतंत्र का सवाल था।
तो इन सवालों को आप कह सकते हैं कि हम लोग जनता के बीच तक पहुंचाने में सफल रहे और जनता ने इसको रिसीव किया।
हम्म। हम्म।
इसीलिए यह किसी व्यक्ति के खिलाफ चुनाव नहीं था, यह मुद्दों का चुनाव था और मुद्दों में जनता ने इंडिया गठबंधन के मुद्दों का साथ दिया।
लेकिन सर यहाँ पे एक सवाल उठता है, चूंकि भारतीय जनता पार्टी के एनडीए के सहयोगी दल ये दावा करते हैं कि हमने तो अभी भी 75% सफलता हासिल की, 40 में से पहले 39 सीटें उनके पास थी, सीटें घटी, आप लोगों के गठबंधन को 9 सीटें मिली, एक निर्दलीय पप्पू यादव का पूर्णिया लोकसभा सीट भी अगर एड ऑन कर देते हैं तो 10 सीट। आपको लगता है ये सफलता जो है वो आप लोगों के उम्मीदों के मुताबिक ये सफलता है?
नहीं, इसमें मतलब एक बात थी कि कुछ माले को और ज़्यादा सीटें मिलती तो शायद तस्वीर दूसरी हो सकती थी।
हम्म। मतलब आप ये कह रहे हैं कि 3 के अलावा माले को 4, 5, 6 सीटें,
हम्म, मतलब हमने तीन और सीटों की मांग की थी।
आपने 6 सीटों की डिमांड रखी थी।
हाँ हाँ, तो वाल्मीकि नगर, सिवान, कटिहार और चुनाव परिणाम बता रहे हैं कि वो सीटें मिलती तो पूरे गठबंधन के ही परिणाम पर कुछ असर पड़ता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये खैर हम लोगों की आंतरिक बात है, हम लोग इंडिया गठबंधन के अंदर समीक्षा कर रहे हैं। लेकिन सच बात यह है कि बिहार की जनता जन विश्वास रैली जो तेजस्वी जी के नेतृत्व में हुई थी, उसी समय से मन बना लिया था कि बिहार को बदलाव की तरफ बढ़ना है।
हम्म।
नीतीश जी पहले हमारे साथ थे, बाद में उधर चले गए, इससे भी थोड़ा फर्क पड़ा, इससे भी मैंने फ़र्क पड़ा, फ़र्क पड़ा।
हम्म। मतलब उनके जाने का फर्क पड़ा। हम्म।
जाहिर सी बात है, वो इंडिया गठबंधन में थे, बाद में उधर चले गए।
हम्म।
हम लोगों ने कभी भी उनसे समर्थन वापस नहीं लिया, लेकिन अपना है राजनीति में अपना अपना मन है, वो गए उधर, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
और आज भी कहिए तो बीजेपी को अकेले बहुमत नहीं आना, तो ये साफ तौर से इस बात का इंडिकेशन है कि भाजपा ने जो सांप्रदायिक कॉरपोरेट परस्त राजनीति की बुनियाद रखी है, उस राजनीति पर जनता ने हॉल्ट लगाया है, उस पर विराम लगाया है कि इस पर बीजेपी रुके।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ठीक है, सहयोगियों के जरिए, नीतीश जी के जरिए, चंद्रबाबू नायडू के जरिए ये सरकार बन गई है और इसीलिए सरकार बहुत डरी हुई रहती है।
हम्म। हम्म।
अभी नीतीश जी नीति आयोग की बैठक में नहीं आए तो यहाँ हेडक्वार्टर में हड़कंप मच गया कि पता नहीं क्यों नहीं आए, क्या हो रहा है, क्या बात है।
हम्म। हम्म। मतलब अंदर खाने, अभी तो आप लोकसभा में हैं।
तो ये तो ये डरा हुआ चेहरा पार्लियामेंट के भीतर भी हमने उनके बड़े नेताओं का, प्रधानमंत्री का देखा है और गाहे बगाहे इसकी झलक मिलती रहती है।
हम्म। नहीं तो अभी आप चूंकि सदन में हैं और लगातार पार्लियामेंट सेशन के दौरान आपके स्पीच भी खूब वायरल हुए हैं, जेडीयू नेताओं की जो आपने बात कही या Nitish Kumar का नहीं आना, क्या जेडीयू नेताओं के मन में भी कोई शंका या कोई शुबा है Nitish Kumar को लेकर के, जैसा आपने महसूस किया या जो आप बताना चाह रहे थे?
मतलब ये दुविधा तो उनके भीतर है और ये दुविधा रहेगी।
हम्म। हम्म।
एक तरफ नीतीश जी ही कहते रहे कि हम थ्री सी से समझौता नहीं करते, कम्युनलिज्म, करप्शन और क्रिमिनलाइजेशन।
हम्म। हम्म।
तो हम तो देख रहे हैं कि तीनों पैरामीटर्स पर वो जब से एनडीए में है तब से वो समझौता कर रहे हैं और वो कहिए कि निहाई जिसको कहते हैं वो एनविल पर है, वो टेस्ट में है और उस टेस्ट में वो सफल नहीं हो पा रहे हैं।
हम्म। समझौता कर रहे हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने सांप्रदायिकता से भी समझौता किया हुआ है, करप्शन से भी समझौता किया हुआ है और अपराध की घटनाएं बिहार में जिस तरह से बढ़ गई हैं, बच्चियों के साथ, महिलाओं के साथ, दलितों के साथ, अल्पसंख्यकों के साथ, तो वो घटनाएं चीख चीख करके बता रही हैं कि आज अपराध उनके राज में ग्राफ बहुत आगे बढ़ चला है।
हम्म। ठीक है, चलिए एक बार फिर से बिहार के सवाल पे लौटते हैं। आपने कहा कि माले को और ज्यादा सीटें दी जाती तो प्रदर्शन और उनका बेहतर रहता। कोऑर्डिनेशन की कमी की जब हमने बात दीपांकर भट्टाचार्य जी से पूछी थी तो उन्होंने भी कहा था कि चीजें और बेहतर हो सकती थी। आने वाले समय में चुनौतियां सर बिहार विधानसभा को लेकर के हैं और तेजस्वी यादव का नेतृत्व है और तेजस्वी यादव के नेतृत्व में आप लोग चुनाव में जाएंगे। यहां क्या सब कुछ सही रहेगा, कोऑर्डिनेशन में कोई दिक्कत नहीं रहेगी? और माले क्या 19 सीटों से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ने की बात इस बार करेगी, अपने हालिया प्रदर्शन को देखते हुए और पिछला विधानसभा चुनाव के प्रदर्शन को देखते हुए?
देखिए, ये दो बार बातें साबित हुई, पिछले विधानसभा चुनाव में, इस बार लोकसभा चुनाव में, कि जहां पर आरजेडी और माले का जनाधार है और दोनों के बीच में अच्छा तालमेल है, वो सीट जीत की तरफ बढ़ती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और सिर्फ आरजेडी और माले को ही फ़ायदा नहीं होता है, बल्कि कांग्रेस को भी फ़ायदा हो जाता है।
हम्म।
सासाराम की जीत इस बात को बता रही है।
हम्म।
और ये इलाका जो सोन का दोनों तरफ का इलाका है, पूरब और पश्चिम का, मगध का सोन के किनारे किनारे का इलाका, पाटलिपुत्रा से लेकर के औरंगाबाद तक और उधर पूरा का पूरा शाहाबाद, इसने कहिए तो इस बार फिर एक एग्जाम्पल पेश किया।
हम्म। हम्म।
तो हमने समीक्षा की है और हमने पिछली बार भी तिरपन सीट मांगी थी, इस बार भी हम पचास के आसपास मांगेंगे।
हम्म।
हम्म।
50 सीटों पर आप कह रहे हैं कि विधानसभा चुनाव आप लड़ने की बात करेंगे।
मैंने हम कहेंगे हम एक भी सीट ऐसा नहीं मांगते हैं जो हमें मिल जाने पर उसको हम जीत में तब्दील करने की संभावना नहीं देख पाते हैं।
हम्म। हम्म। तब्दील ना कर सके।
ऐसा नहीं है।
हम्म।
हम उन्हीं सीटों को मांगते हैं जिसमें हम जीतने का पूरा उम्मीद रखते हैं।
अच्छा, एक सवाल गाहे बगाहे और उठता है, हम आएंगे काराकाट पे अभी, चूंकि कई सारे सवाल हैं और आप जीते हैं और आपने जिस तरह से मतलब चर्चा में आप जीत करके आए हैं उसको लेकर के कई तरह के सवाल हैं। चूंकि नीतीश जी का जिक्र हुआ है और विधानसभा का जिक्र आपने किया, आ, लोग गाहे बगाहे इस बात की भी चर्चा करते हैं कि Nitish Kumar की अगर एक बार फिर से महागठबंधन में वापसी होती है या वो मन बनाते हैं तो माले या अन्य सहयोगी दल क्या उनका स्वागत करेंगे या फिर इस संभावना से, इस संभावना को छोड़ दिया जाए अब?
आप लोग उससे आगे बढ़ चुके हैं।
मतलब ये नीतीश जी को विचार करना है।
हम्म।
हम तो जिस बैसाखी पर भाजपा की सरकार चल रही है, हम तो चाहेंगे कि वो बैसाखी हट जाए वहाँ से और देश में सांप्रदायिक राजनीति का निर्णायक तौर से तानाशाही की राजनीति का अंत हो।
हम्म। हम्म। मतलब अभी भी आप मानते हैं कि नीतीश जी के आने की संभावना जो है वो
हम तो चाहेंगे। हाँ, ये उनको तय करना है जो वो कमिटमेंट बिहार की जनता से रखते रहे।
हम्म।
जिसे इस बार ही देखिए, बजट पेश हुआ, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला, एक पैकेज मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस पैकेज में भी जिन कारणों से विशेष राज्य मांगा गया था उन कारणों पर कोई कार्रवाई नहीं है।
हम्म।
बिहार में अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर से पानी आता है, ये एक बड़ा कारण था।
हम्म। हम्म।
बिहार के एसेट्स का बंटवारा में ही उस समय जो हमने बजट भाषण में भी कहा था कि बिहार 450 करोड़ के घाटे में था और झारखंड 27 करोड़ के बेनिफिट में था।
हम्म। हम्म।
तो और तीसरा फैक्टर था कि बिहार की गरीबी, खुद अभी जो सोशियो इकोनॉमिक सर्वे हुआ जाति जनगणना के साथ साथ, उसमें भी बात आई कि 34% ऐसे लोग हैं जिनकी प्रति माह की आमदनी 6000 से कम है और उनको उस समय की सरकार ने घोषणा किया कि हम 2 लाख रुपया देंगे।
हम्म। हम्म। देंगे।
तो ये जो पैकेज दिया गया, हमने यही सवाल पूछा पार्लियामेंट में कि क्या इन तीनों पैरामीटर्स को दुरुस्त करने की बात इस पैकेज में है?
हम्म।
गरीबों को दो दो हज़ार रुपया जो देना है प्रत्येक घर को, जिससे कि उनकी आर्थिक स्थिति थोड़ी मजबूत हो, ये है पैकेज में। दूसरा, मान लीजिए कि जो बाढ़ नियंत्रण का सवाल है उस पर क्या उपाय किया गया है।
हम्म।
और तीसरा, जो बिहार की सबसे पुरानी सिंचाई परियोजना है सोन नहर प्रणाली, तो इंद्रपुरी जलाशय बनाने का इस पैकेज में है।
हम्म।
तो न सिंचाई की व्यवस्था है, न बाढ़ नियंत्रण की व्यवस्था है, न गरीबी मिटाने की व्यवस्था है इस पैकेज में।
हम्म। लेकिन वो तो कह रहे हैं कि हमने अंठावन हजार करोड़
तो इसीलिए न ना वो ठीक है, रुपया है, सड़कें, इनका नेशनल प्रोग्राम है कि हाईवेज बढ़ते चले जाएं, उसमें भी हम देख रहे हैं फैलेसी कि जो ज़मीन अधिग्रहण किसानों से हो रहा है उनको वाजिब मुआवजा नहीं मिल पा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो बजट भाषण में निर्मला सीतारमन जी ने कभी ये घोषणा नहीं की कि हम अब जो ज़मीन अधिग्रहण होगा उसमें गारंटी करेंगे कि 2013 के कानून के तहत किसानों को उचित मुआवजा मिले बगैर हम अधिग्रहण नहीं करेंगे, ऐसी कोई घोषणा नहीं की।
हम्म। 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 ठीक है, चलिए एक बार फिर से काराकाट के सवाल पे आते हैं। कई मुद्दे गिनाए आपने भी और आपके जो प्रतिद्वंदी थे वो भी। आपके जहन में, चूंकि अभी पार्लियामेंट के पहले सत्र में आप आए, आपने बजट भाषण पे अपनी बात भी रखी। काराकाट के लिए सबसे जरूरी मुद्दा क्या है और राजाराम सिंह अपना पहला फैसला काराकाट में क्या करने जा रहे हैं जनता के लिए? उम्मीदों पर चूंकि देखिए आपने खुद कहा कि मान लिया जाए वहां की जनता जो है बहुत सारी चीजों से त्रस्त थी, आ, किसान आपके साथ थे, तो वहां के लोगों के लिए जो सबसे पहला काम आप करने जा रहे हैं वो क्या करने जा रहे हैं, तोहफा क्या देंगे? पहली बार चूंकि लोकसभा आने के बाद आप बिहार तक पर आए हैं, तो मुझे लगता है कि यहां से एक मैसेज काराकाट की जनता को भी जाना चाहिए आपके माध्यम से।
देखिए, बड़ा तोहफा तो जनता को ही देना था कि एनडीए की सरकार जाए और इंडिया गठबंधन की सरकार आए, तो सरकार की तरफ से हम घोषणा करते कि ये चीज़ें हम करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो अभी भी सरकार उनकी रह गई, तो हमें तो मांगना ही है।
हम्म।
और उन मांगों में सबसे बड़ी प्राथमिकता हमारी है उस इलाके की सिंचाई व्यवस्था को दुरुस्त करना, और इसके लिए सोन नहरों का आधुनिकीकरण और इंद्रपुरी जलाशय का शीघ्र निर्माण।
हम्म।
इसी तरह से रेलवे की कई परियोजनाएं हैं, जैसे मान लीजिए कि औरंगाबाद बिहटा रेलवे लाइन है, डिहरी से बंजारी रेल लाइन का विस्तार है, डेहरी से एक बलिया तक लाइन देने की बात है, डेहरी स्टेशन जो बड़ा राजस्व इकट्ठा करने वाला स्टेशन है उसके और वर्ल्ड क्लास डेवलपमेंट की बात है, डेहरी को दाऊदनगर को जिला बनाने का मामला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरह से ढेर सारे मुद्दे हैं। एनटीपीसी दो दो हमारे यहाँ बना, मतलब एक विधानसभा है जहाँ दो दो एनटीपीसी है, शायद बिहार में कोई ऐसा पहला कोई असेंबली सेगमेंट होगा नबीनगर।
हम्म। हम्म।
हम्म, लेकिन आसपास के इलाके केवल प्रदूषण झेल रहे हैं, डेवलपमेंट की राशि उनको जा नहीं रही है।
हम्म।
तो इस पर एनटीपीसी के पदाधिकारियों से भी हमको बात करना है।
हम्म।
जो उनका ज़मीन आपने लिया और उनको रोज़गार नहीं दे रहे हैं, तो ये सारे मुद्दे हैं जिन पर मतलब सदन के भीतर भी आवाज़ हम उठाने का प्रयास लगातार कर रहे हैं और सरकार से मांग कर रहे हैं कि इन मामलों को हल किया जाए, रेलवे लाइनें बिछाई जाए।
हम्म। हम्म। आपकी पार्टी का जनाधार बढ़ा, चूंकि आपने इतने सारे मुद्दे गिनाए और जनाधार बढ़ने के साथ-साथ सीटों में भी वो चीजें तब्दील हुई। आपको लग रहा है कि एक ऐसे समय में आप सदन में आए हैं जब विपक्ष की सबसे ज्यादा जरूरत थी, यहां तक कि अब देखिए कांग्रेस पार्टी भी निन्यानवे के आंकड़े पे पहुंची है। ऐसे समय में आपकी पार्टी की भूमिका जो है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। आप ऐसे समय में यहाँ काराकाट से चुनाव जीत कर आए हैं। सदन में अभी जिस तरह से राहुल गांधी सवाल उठा रहे हैं, अखिलेश यादव सवाल उठा रहे हैं, सत्ता पक्ष से सवाल पूछ रहे हैं, ये राहुल गांधी की भूमिका को आप कैसे देख रहे हैं? संतुष्ट हैं बतौर काराकाट के सांसद और इंडिया गठबंधन के सांसद?
अभी तो इंडिया गठबंधन पूरी तरह से एकताबद्ध है और सरकार के खिलाफ हमने कई सवाल उठाए हैं जिसका उनके पास जवाब नहीं है।
हम्म। हम्म।
हमने जाति जनगणना देश के स्तर पर कराया जाए इसकी मांग की है। आज ही प्रदर्शन हमने किया कि आरक्षण को, जो बढ़ा हुआ आरक्षण है उसको नौवीं अनुसूची में डाला जाए, जिससे कि ये जो कोर्ट जाके उसको बदलने की कोशिश होती है वो न हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो ये मांगें उठाई हैं। इसी तरह से कई सवाल किसानों के फसलों के लाभकारी दाम के सवाल उठे हैं, तो इस पर आवाज़ उठी है।
हम्म।
लेकिन बीजेपी अभी भी वो अपने पुराने माइंड सेट से उभरी नहीं है।
हम्म।
उन्होंने जनादेश को जैसे लगता है कि उल्लंघन करने का फैसला लिया हुआ है, वो जनादेश को पढ़ नहीं पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उनको उपचुनाव हुए उसमें भी झटका लगा। अब तो नारे बदल गए।
हम्म।
एक ज़माने में वो कहते थे कि अयोध्या तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है।
हम्म।
अब तो अपोजिशन नारा लगा रहा है कि अयोध्या बद्रीनाथ तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है।
हम्म। हम्म।
उनके अर्थ बदल गए।
हम्म।
तो इसीलिए वहाँ पर भी संघर्ष चल रहा है और वो लगातार अभी जिस प्रकार से राहुल गांधी के खिलाफ ये कौन है अनुराग ठाकुर, इन्होंने जो टिप्पणी की आपत्तिजनक, हाँ, ये बिल्कुल एक सदन के नेता को अपमानित करने का प्रयास था।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है, लेकिन आपने एक बात कही कि भारतीय जनता पार्टी और जनादेश की आपने बात की, लेफ्ट को लेकर के भी सर एक धारणा लंबे समय तक बनी रही इस देश में भी।
तो इस तरह की हरकतें वो कर रहे हैं।
आपकी पार्टी के कभी बावन बावन सांसद हुआ करते थे, संपूर्ण लेफ्ट की हम बात कर रहे हैं, लेकिन वो जनाधार घटता चला गया, सिकुड़ता चला गया। इसकी वजह आप क्या मानते हैं? और लंबे समय बाद काराकाट से और वहां से आपने आरा से जीत दर्ज की है, लेकिन जनाधार तो घटा है, लेफ्ट सांसदों की संख्या तो घटी है सदन में।
परिवर्तन इतिहास का नियम है और आप देखेंगे कि वामपंथ की बिल्कुल नई जीवंत पार्टी cpiml धीरे धीरे बढ़ रही है और वो आज बारह विधायक हमारे हैं बिहार विधानसभा में और अभी दो सांसद बन के हम लोग आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भाकपा माले के कंधों पर आज लाल झंडे की जवाबदेही आ रही है, ये हम लोग महसूस कर रहे हैं।
हम्म।
और निश्चित रूप से देश भर में इसकी एक धमक है और इंडिया गठबंधन के भीतर जहाँ तक दृढ़ता का सवाल है, सिद्धांतों पर डटे रहने का सवाल है, तो वो भाकपा माले करेगी।
हम्म। विमर्श में आप, आप जरूर होते हैं, लेकिन आ, सत्ता में नहीं आ पाते। इस मतलब आप, मैं अगर संपूर्ण लेफ्ट की बात करूं, जैसे आपने कहा कि आपके कंधे पर ये जिम्मेदारी है, सीपीएम है, सीपीआई है, इन दोनों पार्टियों में कहां चूक हो गई? अगर संपूर्ण लेफ्ट धड़े की हम बात करें तो, हालांकि दूसरी पार्टी है, आप चाहें तो नहीं भी बोल सकते हैं, लेकिन फिर भी कहां चूक हुई?
देखिए, आज एक बात हमने कही है, हमारे महासचिव ने कहा था कि नए भारत के वास्ते भगत सिंह अंबेडकर के रास्ते।
हम्म। हम्म।
बीच में मतलब थोड़ा सा वामपंथी आंदोलन में, दलित आंदोलन में एक दूरी बनी थी, लेकिन आज फिर से कहिए तो जिस प्रकार से सांप्रदायिक फांसीवाद का चेहरा उभरा है देश में, तो उसमें इसकी एकता की और ज़्यादा ज़रूरत दोनों तरफ से महसूस की जा रही है और भाकपा माले इस एकता को लेकर के चलती है।
हम्म। हम्म।
तो वामपंथ के भीतर से भी जो एक कहिए कि पुरानी पहेली जैसा बना रहता है, जाति और वर्ग का प्रश्न, तो जो दोनों में उत्पीड़न का पहलू है, चाहे जातीय उत्पीड़न हो या वर्ग शोषण हो, दोनों मतलब समाज को बदलाव के लिहाज से जरूरी मुद्दे हैं और भाकपा माले इन दोनों को संबोधित करती है।
हम्म। हम्म। हम्म, आपने जिक्र किया दीपांकर भट्टाचार्य का, एक बार फिर से बिहार की सियासत पर लौटते हैं। खूब चर्चा थी कि दीपांकर भट्टाचार्य राज्यसभा जाएंगे, हालांकि उच्च सदन को शुरुआती दौर में आप लोग थोड़ा उससे कटते रहे, बचते रहे, लेकिन अब आप जा रहे हैं, चाहे विधान परिषद हो या राज्यसभा हो। दीपांकर भट्टाचार्य के बारे में चर्चा खूब चली थी, उन्होंने तो हालांकि अस्वीकार किया, लेकिन बतौर सांसद उनकी पार्टी के एक जिम्मेदार नेता के तौर पर आप मानते हैं कि उन्हें राज्यसभा जाना चाहिए, और अगर संख्या बल हुई तो दीपांकर भट्टाचार्य आने वाले दिनों में राज्यसभा में दिखेंगे?
मैं आपको बताऊं, ये राज की बात ही कहिए, लेकिन ये बात है।
हम्म। हम्म। हम्म, बोलिए।
बीच में जो राज्यसभा की सीट खाली हुई थी और उसमें बात थी कि अगर भाकपा माले को ये सीट मिलती है तो उन्होंने खुद मुझसे कहा कि आप लड़ने के लिए तैयार रहिए, लोकसभा चुनाव के बहुत पहले।
हम्म। हम्म। आपको राज्यसभा के लिए?
जी।
अच्छा।
तो इसलिए हमारी पार्टी मूलतः कहिए तो जन संघर्षों पर, पार्टी निर्माण पर, संघर्ष, संगठन निर्माण पर जोर देती है और पार्टी के महासचिव मुख्यतः कहिए तो पूरे राजनीतिक सिद्धांतों को सूत्रबद्ध करने में, संगठन को बढ़ाने में, बनाने में लगे रहते हैं।
हम्म। तो ये बात आपको दीपांकर भट्टाचार्य जी ने कही थी?
मतलब ये पार्टी का वो जब बोल रहे हैं तो डिसीजन ही बोल रहे हैं कि राज्यसभा में अगर माले को सीट मिलती है तो आप तैयारी करें।
निर्णय था, हम्म। तो क्यों नहीं मिली वो सीट? चूंकि एक एमएलसी तो बना दिए गए लेकिन सीट नहीं मिली, वहां भी कहा गया कि छल हो गया cpiml के साथ।
छल की बात नहीं है, अब सब दल में अपने अपने प्रेशर्स रहते हैं, पुल्स एंड प्रेशर्स रहते हैं, उसको लेके कोई हमारे अंदर असंतोष नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा, अब भी आपसे कहा कि विधानसभा चुनाव के लिए भी हमारी ये मांग होगी, लेकिन इंडिया गठबंधन के साथ हम लोग बने रहेंगे, इसलिए कि सवाल केवल परिणामवादी नहीं है, उसूली है।
हम्म।
और देश में सांप्रदायिक फांसीवादी ताकतों को शिकस्त मिले, देश में संविधान और लोकतंत्र और मजबूत हो, धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद के उसूल और मजबूत हों, ये हमारा कमिटमेंट है।
हम्म। हम्म। आपने कहा परिणामवादी नहीं, एक वसूल की राजनीति की आपने बात की। एग्जाम्पल देता हूं सर, इसलिए ये एग्जाम्पल की पूर्णिया ने एक एग्जाम्पल सेट किया और आपके साथ लोकसभा में पप्पू यादव भी पहुंचे। कहा गया कि अगर कोऑर्डिनेशन बेहतर होता, दीपांकर भट्टाचार्य जी ने भी कहा अपने इंटरव्यू में कि कोऑर्डिनेशन बेहतर होता, पूर्णिया की सीट अगर इंडिया गठबंधन के टिकट पर पप्पू यादव चुनाव लड़ रहे होते तो सीमांचल का जो परिणाम था वो कुछ और हो सकता था, और बेहतर हो सकता था, सुपौल का परिणाम बेहतर हो सकता था। तो कहीं ना कहीं महत्वाकांक्षा या फिर यूं कह लीजिए कि ईगो किसी पार्टी का सामने आ गया, जिस वजह से पप्पू यादव को निर्दलीय लड़ने का फैसला करना पड़ा और उन्होंने वो सीट जीत करके दिखा दिया।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितना हम सब लोग चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हमारी सरकार बने, दिल्ली में भी पटना में भी, ये बात सबको सोचना और समझना है।
हम्म। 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 हम्म।
ये जरूरी नहीं है कि दलीय स्वार्थ में हम बढ़ करके बोलें यही बात महत्वपूर्ण नहीं है। जो दूसरे घटक दल हैं हमारे, उनको भी ये परिणाम से समझना है, सीखना है और एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग बननी चाहिए कि आगे का रास्ता कैसे निकलेगा। और इसी अर्थ में हम बोल रहे हैं कि भाकपा माले कभी भी हद से ज़्यादा प्रोपगंडा के रूप में सीटों की मांग नहीं करती है।
हम्म।
वो उतनी ही सीटों की मांग करती है जितना कि मैक्सिमम सीटों को हम जीत करके इंडिया गठबंधन की झोली में डालें।
अच्छा, एक सवाल है सर तेजस्वी यादव को लेकर, लगातार प्रयासरत वो 2020 में भी थे और एक उपचुनाव हुआ रुपौली में जहां पर इंडिया गठबंधन की हार भी हो गई। 2025 तेजस्वी के लिए आप क्या सलाह देना चाहेंगे बतौर सांसद और उनके सहयोगी दल होने के नाते, क्योंकि मेहनत वो जोर शोर से कर रहे हैं और अब तो आप लोग साथ पहले भी थे, अब भी हैं। 2020 और 2025 में बेसिक फर्क आप क्या देख रहे हैं विधानसभा चुनाव के लिहाज से?
देखिए, अपने यहाँ चुनाव की समीक्षा हमने जब की तो काराकाट क्षेत्र में वहाँ के लोगों को, इंडिया गठबंधन के लोगों को हमने एक दो सुझाव रखा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने कहा कि हमें इस बात की गारंटी करनी होगी कि अगर किसी गरीब महिला दलित के उंगली में पीड़ा होती है तो हमारे सीने में दर्द होना चाहिए, एक बात।
हम्म।
और दूसरी बात, इस बात की हमें गारंटी करनी चाहिए कि हमारे इलाके में कोई अल्पसंख्यक को कोई प्रताड़ित न करे, कोई हमारे गांव के कुएं में जहर घोल करके सांप्रदायिक विद्वेष न पैदा करे।
हम्म।
तो ये बात केवल काराकाट के लिए ही नहीं है, यह बिहार भर के लिए बात है। तेजस्वी जी बहुत डायनेमिक लीडर हैं, युवा हैं और हम लोगों की हर शुभकामना उनके साथ है, हम लोग साथ में भी हैं।
और वे भी गरीबों के सवाल को उठाते हैं, जिसे अभी हमने कहा कि आज भी जो बीजेपी ने गरीबों को उजाड़ने का अभियान चलाया, बुलडोजर चलाने का अभियान चलाया, नीतीश जी के राज में भी यह हुआ।
हम्म। हम्म।
तो गरीबों को बासगीत ज़मीन का पर्चा मिले, उनको मकान मिले, उनको भी सस्ते दर पर बिजली मिले, तो ये सवाल आज हैं। दो लाख रुपया जो सरकार ने घोषणा किया था जब तेजस्वी जी और नीतीश जी थे, तो आज दो लाख दें नीतीश जी।
हम्म। हम्म।
तो इन मुद्दों पर हम लोगों का यही अपील है कि इंडिया गठबंधन को केवल हम चुनावी गठबंधन तक नहीं रखें, बल्कि इसको जनांदोलन की तरफ भी हम ले जाएं।
हम्म। हम्म।
अगर सरकारें हमारी बात नहीं मानती हैं तो सड़कों पर भी इस पर संघर्ष हो।
हम्म। हम्म। क्या यही वजह है, अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं जब भी हम किसी आ, आपकी पार्टी के नेता का इंटरव्यू करते हैं तो उनका सवाल होता है कि अगर कभी सत्ता में साथ होते भी हैं तो कोई मंत्री पद नहीं लेते हैं, क्या वजह है? और इसे आप चूक मानते हैं, आगे चल करके अगर सरकार में भागीदार बनने का मौका मिला, अवसर मिला तो अवसर को स्वीकार करेंगे?
जैसे देखिए, उसमें कम्युनिस्ट पार्टी का एक उसूल है और उसूल कोई बेवजह नहीं है, वो ज़रूरी कारणों से है।
हम्म। हम्म।
आज ही हम महसूस कर रहे हैं व्यवस्था में जितनी जड़ता आ गई है, जितना भ्रष्टाचार पनप गया है ऊपर से नीचे तक, तो आपके पास इतना पावर होना चाहिए गवर्नमेंट के पास, और निचले स्तर तक एक ऐसा संगठन होना चाहिए
हम्म। हम्म।
जो नीचे से भी प्रेशर डाल सके, ऊपर से भी प्रेशर डाल सके और इस व्यवस्था को थोड़ा अनुकूल बनाए, जनता के अनुकूल बनाए। चीज़ें बहुत बिगड़ चुकी हैं, इसलिए इसलिए आंदोलन आंदोलन कोई शौक नहीं है, कहने का मतलब ये है, आंदोलन कोई शौक नहीं है, वो ज़रूरत, हाँ वो अधिकार है और ज़रूरत है।
नहीं, मतलब ये इस सवाल का जवाब मुझे नहीं मिला। हाँ। हम्म। हम्म। नहीं, लोकतांत्रिक अधिकार है आपका, मैं ये हम्म मैं ये कह रहा हूं, लेकिन उस सवाल के तहत तक हम जाने की कोशिश कर रहे थे। अगर 2025 में सरकार आपके समर्थन से बनती है, अगर बनती है, जनता ने आपको मौका दिया, तो cpiml की सरकार में डायरेक्ट भागीदारी होगी या नहीं होगी? 12 एमएलए आपके थे, तब भी आप सरकार में शामिल नहीं थे, और अब स्थितियां अगर वैसी रहती हैं तो क्या सरकार में शामिल होंगे या नहीं होंगे? क्योंकि राज्यसभा वाले मैटर को भी देखिए या विधान परिषद वाले मैटर को भी देखिए तो सीपीआई ने एक स्टेप, cpiml ने एक स्टेप आगे की राजनीति की, उनको अब परहेज नहीं है उच्च सदन से। तो यहां आप नए सिरे से सोचेंगे?
मतलब हमारी केंद्रीय कमेटी है, राज्य कमेटी है, ये थोड़ा सा सवाल एडवांस है, इसलिए इतना एडवांस बोलना ठीक नहीं है।
<laughs> जी। हम्म।
कमेटियों की बैठक होगी और जो स्थिति होगी उसके अनुसार हम निर्णय लेंगे।
हम्म। हम्म।
कोई बंद दिमाग हम नहीं है।
हम्म। अच्छा, अब जरा चुनाव कैंपेन पर आते हैं। जो आपने चुनाव कैंपेन किया और काराकाट से जो सफलता हासिल की, मैंने देखा कि डोर टू डोर कैंपेन कर रहे थे आप, और दूसरे तरफ बड़े-बड़े नेताओं का जमावड़ा लग रहा था और pawan singh के रैली में मैं देख रहा था कि भीड़ बहुत जुट रही थी, उससे थोड़ा कभी मन घबराया आपका चुनावी रैलियों के दौरान या डोर टू डोर कैंपेन कर रहे थे उस दौरान?
एक रत्ती भी नहीं।
हम्म।
हम लोगों ने, हमारे साथ तो दो से गाड़ी से हम निकलते थे रास्ते में और गाड़ियाँ बढ़ जाती थी अपने आप।
हम्म।
हाँ मैंने देश में सबसे कम खर्च में चुनाव लड़ा गया है, ये मैं आपको बताऊं।
हम्म। हम्म।
और जनता का जिस तरह से विश्वास देख रहे थे हम, अब वो ठीक है कि उस दौर में मतलब वो बहुत टीवी पर नहीं आ रहे थे, लेकिन रात के दो दो बजे रात में 500 लोग, हज़ार लोग गांव में बैठे हुए मिलते थे।
हम्म।
तो इसलिए हौसला को हौसला को डाउन होने का कोई सवाल नहीं था।
हम्म, नहीं, लेकिन हमने जैसे पब्लिक ओपिनियन हम्म, तो इन दोनों में
वो भले टीवी पर नहीं दिख रहा हो, लेकिन गांव में जो जिस तरह का उत्साह हम देख रहे थे, जिस तरह का समर्पण देख रहे थे, तो उससे
हम्म। नहीं, हमने कई लोगों में जिम्मेदारी के साथ इस बात को कह रहा हूं कि हमने आप, आपके आ, आपका जो चुनाव कैंपेन था हमने उसको दिखाया और आपके भी कई बयान हमने अपने चैनल पे चलाए और दर्शकों ने उसे खूब प्यार भी दिया। लेकिन इन दो कैंडिडेट में एक होता है ना कि जब आपके सामने कंपटीटर होता है तो आप एक वन या टू में से किसी एक को पिक करते हैं। पवन सिंह या upendra kushwaha में किसे बड़ी चुनौती मान रहे थे आप?
मैंने कहा आपसे, हम इन लोगों को कोई चुनौती मान ही नहीं रहे थे।
हम्म।
हम बहुत आगे थे इन लोगों से, ये लोग आसपास भी नहीं थे।
हम्म। हम्म।
हाँ, धीरे धीरे इनका केस बढ़ा, बिल्कुल बिल्कुल सौ प्रतिशत।
तो मतलब इस सफलता की उम्मीद थी। हम्म। हम्म।
ये आपको मैं बताऊं कि बिहार का राज्य स्तर पर एक कार्यकर्ता सम्मेलन था चुनाव के पहले।
हम्म।
मैं ये सत्रहवीं बार चुनाव लड़ा हूँ जी, मतलब आठ बार विधानसभा और नौ बार लोकसभा, तो लगातार मतलब पचासी से जितने लोकसभा विधानसभा चुनाव आए, पार्टी ने मुझे वहाँ ये खड़ा किया।
सत्रहवीं बार आप चुनाव हम्म। हम्म। उन्नीस सौ पचासी से जितने लोकसभा हुए, जितने विधानसभा हुए, सब चुनाव में आप लड़ते रहे।
हाँ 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 जी।
हम्म।
तो राज्य स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन में पहली दफ़ा हमने डिक्लेयर किया कि हम काराकाट जीतेंगे, कोई बहुत बड़ी बात हो जाएगी, कोई मिरेकल होगा तभी हम लोग वो सीट हारेंगे।
हम्म।
ऐसा हमने किसी चुनाव में आज तक नहीं कहा है।
हम्म।
जी, मैं इसी संदर्भ में वो वो सोलह सत्रह बार की बात कर रहा हूँ।
तो तिरपन सीटों का आप जिक्र कर रहे हैं, एक सवाल जाते जाते ये भी आपसे पूछना चाहूंगा, तिरपन से चौवन सीटों का आप दावा कर रहे हैं, आ, 2025 में पार्टी की सफलता को आप कहां आंकते हैं? तिरपन सीटों पर अगर आप लड़ते हैं, जैसे यहां तो सफलता तीन में से दो पे आप बिहार में जीते, तिरपन सीट लड़ेंगे, चौवन सीट लड़ेंगे तो जीतेंगे कितने पे?
पिछली बार भी उन्नीस सीट हम लड़े थे, बीस सीट तय हुआ था, लेकिन एक सीट ओबरा वाली पर ही जीत बन गया और उसको हमने छोड़ दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्नीस में हम बारह जीते थे। तो इसलिए पहले तो जीत आपके मुट्ठी में होती नहीं है, एक आकलन की बात होती है।
हम्म। हम्म।
तो बिहार की जनता ही उसी समय कह रही थी कि अगर भाकपा माले जितनी सीट मांग रही थी उतना मिल जाता तो तेजस्वी जी की बिहार में सरकार बन जाती।
हम्म। क्या ये भी बात थी कि मान हाँ।
ये ये बात ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये करोड़ों कंठों से पिछली बार के चुनाव के बाद निकली थी बात।
हम्म। नहीं, लेकिन लोग ये भी कहते हैं, इसमें एक सवाल और, चूंकि जब आपने जिक्र किया तो कांग्रेस का सवाल आ जाता है कि 70 सीटें जो कांग्रेस को मिल गई वो अगर नहीं मिलती तो तेजस्वी मुख्यमंत्री होते, इस पर क्या कहना है आपका?
नहीं, उसमें मैंने आपसे कहा कि एक संपूर्ण रूप से सबको समीक्षा करना है, उसमें किसी पार्टी के खिलाफ करने की बात या इंडिया गठबंधन के तो सबको सोचना है।
हम्म। हम्म।
ये कांग्रेस को भी सोचना है, आरजेडी को भी सोचना है, भाकपा माले को भी सोचना है, अन्य जो घटक दल हैं, सीपीआई, सीपीएम है या और लोग हैं, वीआईपी पार्टी है, सबको यह समीक्षा करनी है कि हमें अगर अगली बार सरकार बनाना है तो सीटों का बंटवारा हम कैसे करें।
हम्म। हम्म। अभी तुरंत आप चुनाव लड़के आए हैं, 2025 का एक सांसद के तौर पर, इंडिया गठबंधन के नेता के तौर पर आपको लगता है कि 243 में से कितनी सीटें अगर इंडिया गठबंधन मजबूती से चुनाव लड़े तो कितनी सीटें जीत सकती है? आखिरी सवाल।
मुझे तो उम्मीद है अभी से हमें मूवमेंट्स में जाना चाहिए और अगली सरकार बनाने की हम उम्मीद रखते हैं, बहुमत लाएंगे हम।
हम्म। हम्म। बहुमत लाएंगे।
जी।
चलिए, राजाराम सिंह जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और हमें वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें समय देने के लिए और ढेर सारी बातचीत के लिए। नमस्कार।
धन्यवाद।